Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग साइकोलॉजी के एक और पार्ट को सॉल्व करेंगे जो अभिव्यक्ति क्षमता का विकास, Development of Aptitude से संबंधित है। इसमें कुल हम लोग पंद्रह प्रश्न को पढ़ेंगे, ठीक है। इस अध्याय से पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे पढ़ेंगे जो सभी एग्जाम में तकरीबन पूछे जाते हैं। आपके CTET, UP TET, SUPER TET सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी सहयोग करेगा। और अगर चैप्टर वाइज आप लोग देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के सभी चैप्टर की वीडियो आप लोग देख सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। पहला प्रश्न है, डीएटी द्वारा किस कक्षा के पुरुष का परीक्षण किया जाता है? डीएटी द्वारा किस कक्षा के पुरुष का परीक्षण किया जाता है? तो सही उत्तर जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बी जो है आठवीं कक्षा के बच्चों का जो है परीक्षण किया जाता है डीएटी के द्वारा। और डीएटी का फुल फॉर्म होता है डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट, ठीक है, डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट होता है इसको, ठीक है। और इसमें क्या किया जाता है, इसमें शाब्दिक चिंतन, संख्यात्मक क्षमता, अमूर्त चिंतन, दैशिक संबंध, यांत्रिक चिंतन, प्रत्यक्षा ज्ञानात्मक गति, परिशुद्धता, वर्तनी, भाषा उपयोग, सभी का इसमें जो है टेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो ये कक्षा आठवीं के बालकों का किया जाता है। तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। तो बी नंबर है, दूसरा नंबर है, डीएटी में कितने प्रकार की अभिक्षमता का परीक्षण किया जाता है? तो डीएटी में आठ प्रकार की अभिक्षमता का जो है परीक्षण किया जाता है, ठीक है। आठवीं कक्षा का आठ प्रकार का, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे से ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आठवीं कक्षा का आठ प्रकार का ये जो है परीक्षण किया जाता है। इसमें जो आता है, अभी हम बताए हैं पहले प्रश्न में, शाब्दिक चिंतन, संख्यात्मक क्षमता, अमूर्त चिंतन, दैशिक संबंध, यांत्रिक चिंतन, प्रत्यक्षा ज्ञानात्मक गति और परिशुद्धता, वर्तनी का और भाषा उपयोग का, इसी सभी का जो है परीक्षण किया जाता है। किसके द्वारा? डीएटी के माध्यम के द्वारा। और इसका फुल फॉर्म होता है डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट, ठीक है। और कक्षा आठवीं के छात्रों का ये किया जाता है, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग याद रखिएगा। तीसरा नंबर प्रश्न है, क्षमताओं एवं गुणों, चाहे जन्मजात हो या अर्जित हो, का एक ऐसा संयोग जिससे व्यक्ति में सीखने की क्षमता या सीख खास क्षेत्र में निपुणता विकसित करने की क्षमता का पता चलता है, अब क्षमता कहलाता है। यह कथन किसने कहा था? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी गया है CTET की परीक्षा में, ठीक है। तो ये कथन कहा था टुकमैन ने, ठीक है। ये कथन था टुकमैन का, तो ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। तो इसको दो तीन बार आप लोग जो पढ़ लेंगे तो आपको ये तैयार हो जाएगा, टुकमैन द्वारा ये कहा गया था, ठीक है।
चौथा नंबर प्रश्न पूछा गया है, अभिक्षमता के विकास के कितने प्रकार होते हैं? तो अभिक्षमता के विकास के जो है दो प्रकार होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा आपका, ठीक है। पांचवा नंबर प्रश्न है, बहुआमी, बहुआयामी परीक्षण माला का प्रकार है। तो बहुआयामी परीक्षण माला जो होता है वो कितने प्रकार का होता है? तो वो दो प्रकार का होता है, डीएटी भी होता है और जीएटीबी भी होता है, ठीक है। तो ए और बी दोनों सही हो जाएगा। डीएटी का होता है डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट और जीएटीबी का पूरा नाम होता है जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट बैटरी, ठीक है। तो ये दोनों बहुआमी, बहुआयामी जो है परीक्षण माला के प्रकार माने जाते हैं। ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा, डीएटी और जीएटीबी, ठीक है। छठवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन डीएटी परीक्षण का प्रकार नहीं है? तो इसमें जो प्रकार नहीं है वो प्रेस है, ठीक है, अमूर्त चिंतन है, संख्यात्मक क्षमता है और शाब्दिक चिंतन है। ये जो है इसके प्रकार हैं और प्रेस जो होता है इसके प्रकार में नहीं आता है, ठीक है। सातवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन डीएटी परीक्षण का प्रकार है? प्रकार है देख लीजिए यहाँ पर पूछा है, तो कौन सा सही हो जाएगा? तो इसमें उपयुक्त तो सभी सही हो जाएगा, यांत्रिक चिंतन, भाषा उपयोग, वर्तनी, ठीक है। तो यही यहाँ पे है, प्रकार है पूछा है, यहाँ पे नहीं है, तो दोनों प्रश्न में थोड़ा सा डिफरेंस है, आप लोग इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो यांत्रिक चिंतन, भाषा उपयोग, वर्तनी, शाब्दिक चिंतन, संख्यात्मक चिंतन, अमूर्त चिंतन, ये डीएटी परीक्षण के प्रकार माने जाते हैं, ठीक है। तो ये पाँच छः हैं, आप लोग जो है तैयार रखिएगा। आठवां नंबर प्रश्न है, जी ए टी बी कितने प्रकार के अक्षमताओं का मापन होता है? जी ए टी बी में कितने प्रकार की अक्षमताओं का मापन है वो होता है, तो ये पूछा है। तो इसमें जो है नौ प्रकार के मापन का अक्षमताओं का मापन होता है, नौ प्रकार के। कौन कौन से हैं इसमें? बुद्धि है, शाब्दिक है, संख्यात्मक है, दैशिक है, लिपि प्रत्यक्षण है, क्रियात्मक समन्वय है, अंगुली निपुणता है, हस्त निपुणता है, ठीक है, आकार प्रत्यक्षण है, ठीक है। तो ये नौ प्रकार का इसमें मापन किया जाता है, ठीक है। और यहाँ नौवां क्वेश्चन पूछा है, जी ए टी बी द्वारा नौ अभिक्षमताओं का मापन कितने परीक्षणों द्वारा होता है? तो इन जो नौ प्रकार का मापन किया जाता है कितने परीक्षण के द्वारा ये नौ कंप्लीट होते हैं? तो ये बारह, ठीक है, बारह परीक्षण के द्वारा ये कंप्लीट होते हैं, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। दसवां नंबर प्रश्न है, बारह परीक्षणों में से कितने परीक्षण पेपर पेंसिल परीक्षण द्वारा कराए जाते हैं? तो इसमें जो है आपके आठ परीक्षण जो होते हैं वो पेपर पेंसिल द्वारा कराए जाते हैं और बाकी चार जो है शाब्दिक रूप से कराए जाते हैं, ठीक है। तो बारह परीक्षण होते हैं, तो आठ जो है पेपर पेंसिल के द्वारा कराए जाते हैं और चार जो है शाब्दिक के द्वारा कराए जाते हैं, ठीक है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, डीएटी का हिंदी भाषा में जो है व्यानुकूलन किसके द्वारा किया गया? तो डीएटी का हिंदी भाषा में व्यानुकूलन जो है किसके द्वारा किया गया था, ये पूछ रहा है आपसे। तो प्रोफे-, प्रोफेसर जे एस ओझा के द्वारा ये जो है किया गया था, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। बारह नंबर प्रश्न है, निम्न में कौन मशीन की सूटियाँ तथा घुंडी को घुमाने से क्षमता का मापन होता है? निम्न में कौन मशीन की सूटियाँ और घुंडी घुमाने से क्षमता की मापन होता है? तो हस्त निपुणता, जो हस्त निपुणता है किसमें, ये जो नौ अक्षमता उसमें दिया है उसमें हस्त निपुणता भी है, ठीक है। तो हस्त निपुणता में जो है सूटियाँ और उसमें घुंडी होता है, ठीक है, उसको घुमाने में जो है क्षमता का मापन होता रहता है, ठीक है। और जी ए टी बी द्वारा जो नौ अक्षमताओं का अध्ययन किया जाता है उसमें हस्त निपुणता भी एक आता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, जी ए टी बी का निम्न में कौन परीक्षण नहीं है? तो बुद्धि, बुद्धि है, ठीक है, शाब्दिक भी है, संख्यात्मक भी है, स्वप्न नहीं है, ठीक है। हम लोग पढ़े हैं नौ है ना, नौ हम आपको बताए हैं, नौ प्रकार के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से? बुद्धि, शाब्दिक, संख्यात्मक, दैशिक, लिपिक और क्रियात्मक और अंगुली निपुणता और हस्त निपुणता, ठीक है, और आकार प्रत्यक्षण, ठीक है। और अभी हम लोग पिछले प्रश्न में पढ़े हैं कि जो हस्त निपुणता होता है, मशीन की खूंटियाँ और घुंडी को घुमाने पर जो है उसकी क्षमता का मापन होता है, ठीक है। और ये जो बुद्धि, बुद्धि है इसमें तीन प्रकार की अक्षमताएं मापी जाती हैं, जैसे शब्दावली हुआ, अंकगणित चिंतन हुआ और त्रिविमीय स्पेस, थ्री डायमेंशनल स्पेस को जो है इसमें किया जाता है, ठीक है। और शाब्दिक जो होता है इसके समानार्थक शब्द एवं विलोम शब्दों की शब्दावली से संबंधित ज्ञान की माप होती है, ठीक है। तो ये स्वप्न उसमें नहीं है, ठीक है। चौदह नंबर प्रश्न है, जी ए टी बी के पूरे परीक्षण माला के क्रियान्वयन में कितने घंटे का समय लगता है? तो इसको करने में कुल समय लग जाता है तीन घंटे का, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न है, सी ए टी सी परीक्षण किसके द्वारा निर्मित किया गया है? C S A, S A T C है, सॉरी, एस ए टी सी परीक्षण जो है किसके द्वारा? तो ये ए के पी सिन्हा और एल एन के सिन्हा के द्वारा जो है इसको निर्मित किया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर से आपका सही हो जाएगा। तो इस ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी गया है, ठीक है। एस ए टी सी परीक्षण किसके द्वारा निर्मित किया गया है? तो ये संयुक्त रूप से जो है ए के पी सिन्हा और एल एन के सिन्हा के द्वारा जो है किया गया था, ठीक है।
तो फ्रेंड्स इसमें जो है पंद्रह प्रश्न थे, ठीक है, और ये अभिव्यक्ति क्षमता का विकास से पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ से एक दो प्रश्न, एक प्रश्न बना दिए जाते हैं, ठीक है, कभी-कभी नहीं भी आता है पेपर में, कभी-कभी बना दिया जाता है यहाँ से प्रश्न। तो इन पंद्रह प्रश्नों को बहुत अच्छी तरीके से तैयार कीजिएगा, ठीक है। फिर अगले चैप्टर में हम लोग मिलेंगे, ठीक है। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।